दोस्तों, आप सभी के एक बार फिर से LONGTERMSHARESLTS में स्वागत है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक लिमिटेड, इस स्टॉक के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। कल के हमारे वीडियो में इस स्टॉक के बारे में जानने के लिए बहुत सारे कमेंट्स आए। दरअसल इसमें लगातार गिरावट देखी जा रही है, तो आइए उस पर हम चर्चा कर लेते हैं किस प्रकार का बिजनेस है, किस प्रकार के फाइनेंशियल्स रहे, क्या ऐसे कारण हो सकते हैं और फ्यूचर क्या हो सकता है, उस पर हम ज़रूर गौर करेंगे। कंपनी तीन सेगमेंट्स में जो है काम कर रही, जैसे कि पहले है इनका एसिटाइल इंटरमीडिएट यानी कि एआई, दूसरा हो गया स्पेशलिटी इंटरमीडिएट यानी एसआई, और एक है इनका जिस पे एक्सपेंशन वगैरह चल रहा है वो है फ्लूरो इंटरमीडिएट्स यानी कि एफआई। बहुत सारे प्रोडक्ट डिराइव होकर बनाते हैं। कंपनी की जो स्थापना हुई थी 1989 में, यानी करीब 30 वर्ष के आसपास हो चुके हैं, उससे ज़्यादा ही हो चुके हैं। तो यानी मैनेजमेंट के पास काफ़ी एक लंबा अनुभव है। तो इस तरीके से बी टू बी इनका बिजनेस है। The company is one of the India's largest manufacturers and exporter of ethyl acetate with a market share of approximately 30%. Also it's India's only manufacturer, यानी कि भारतवर्ष में केवल यही बनाते हैं of diketene and derivatives products with a market share of 55%। तो इस मामले में देखा जाए लक्ष्मी ऑर्गेनिक यहाँ पे लीडर है। The upcoming fluorochemicals FI vertical is under capitalization. Application products में जैसे कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ को सर्व करते हैं, फार्मास्यूटिकल की इंडस्ट्रीज़ हो गई, एग्रोकेमिकल्स की हो गई, इंक्स हो गए, पेंट्स हो गए, कोटिंग्स हो गए, प्रिंटिंग्स हो गए, packaging, adhesives industries, dyes and pigments, flavour and fragrance, aerospace, automobile, flame retardant industries, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो कई सारी अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को जो है सर्व करते हैं। इसी बात से आप समझ सकते हैं कि जो इनका रॉ मटेरियल कहीं ना कहीं क्रूड ऑयल भी बहुत महत्वपूर्ण रखता था। तो अगर देखें ये जो क्वार्टर गया उसके पहले काफ़ी महंगा था क्रूड ऑयल, तो इस वजह से और भी ज़्यादा प्रेशर हमें देखने को मिला था क्वार्टर टू में। अंतर्राष्ट्रीय प्रेजेंस में आप देखेंगे तो 40 कंट्रीज़ इंक्लूडिंग चाइना, तो आप देखिए चाइना भी इन दिनों उसकी भी हालत थोड़ी सी टाइट है। नीदरलैंड्स, रशिया में आप देख रहे हैं पिछले एक साल से तो काफ़ी प्रभावित है इनका बिजनेस। सिंगापुर हो गया, यूएई, मिडिल ईस्ट चलो ठीक है, यूके एंड यूएसए, तो इन दोनों कंट्रीज़ में भी महंगाई बहुत तगड़ी है। तो इनकी जो वेरियस, अ, डायरेक्ट सब्सिडरीज़ हैं ओवरसीज़, जिसके थ्रू ये अपने जो है प्रोडक्ट्स वहाँ तक पहुँचाते हैं, 3 इंटरनेशनल लोकेशंस में इनकी जो है ऑफिसेज हैं। Presently the company generates 30% of total revenue from their international operations, यानी कि एशिया से इनको जो है 77%, यूरोप से इनको 16%, नॉर्थ अमेरिका से इनको 5%, बाकी अदर से जो है 2%। यूरोप और यूएसए कंट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा इनको अभी दिक्कतें आ रही होंगी जहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं। फैसिलिटी एक्सपेंशन में आपने हमें चर्चा की ही है कि new manufacturing facility for fluoro specialty intermediates business in Maharashtra यहाँ पे जो है लगा रहे हैं। अब अगर देखते हैं हम क्वार्टर दर क्वार्टर, पहले हम देख लेते हैं सेल्स। तो सेल्स पहले हम देख लेते हैं, मान लीजिए पिछले वर्ष के क्वार्टर में थी जो दिसंबर 2021 में 860 करोड़ की, अभी कितनी हो गई है एक साल बाद इस क्वार्टर में 655 करोड़ की। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि घट गई है। पिछले क्वार्टर से अगर हम देखें छः सौ बावन करोड़ से तो मात्र 655 करोड़ यानी कि 3 करोड़ की जो है बढ़त हुई है, तो ये ठीक है। लेकिन अगर देखें साल दर साल घटी है और फ्लैट ही रहा पिछले क्वार्टर के मुकाबले, डिमांड उतनी नहीं रही। इस प्रकार से अगर आप देखेंगे जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा वो 55 करोड़ का रहा, पिछले क्वार्टर में था 29 करोड़ का, तो उससे चलो बढ़ के आया है, लेकिन पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 119 करोड़ से आधा हो चुका है। इस तरीके से जो मार्जिन रहा देखिए 8% रहा, जो कि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 14%, तो बहुत ज़्यादा गिर गया है साल दर साल के क्वार्टर में, जबकि पिछले क्वार्टर में था 4%, यानी कि पिछला क्वार्टर बहुत ज़बरदस्त प्रभावित पड़ा था। मार्जिन यहाँ दबाव, रॉ मटेरियल की महंगाई भी और डिमांड भी आगे से ना होना, जैसा कि आप सेल्स में भी देख सकते हैं। तो नेट प्रॉफिट जो रहा इस क्वार्टर में रहा दिसंबर में 27 करोड़, जबकि पिछले क्वार्टर में था 9 करोड़ और पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 82 करोड़। तो साल दर साल भी गिरावट है, हालांकि क्वार्टर दर क्वार्टर बढ़त थोड़ी सी राहत देखी जा रही है। परंतु यदि हम एक लंबे समय के हिसाब से देखें, मान लीजिए कंपनी किस प्रकार की परफॉर्मेंस देती है, चलो ठीक है कि कुछ इश्यूज आ गए इंटरनेशनली या फिर किसी कंट्री में पर्टिकुलर, जिस प्रकार के मार्केट शेयर है इसके पास, जिस प्रकार के प्रोडक्ट्स बनाती है, तो अगर हम साल दर साल देखें चारों क्वार्टर्स का किस प्रकार का रहता है, देखिए 2015 में अगर देखते हैं दस सौ चौहत्तर करोड़ की इनकी जो है टोटल रेवेन्यू रहता था, जो कि अगर देखिए 2022 के वित्त वर्ष में हो गया तीन हज़ार चौरासी करोड़ की, तो काफ़ी अच्छी बढ़त है। प्रत्येक वर्ष बढ़ोतरी देखी गई, कुछ वर्ष छोड़ दिया जाए कोविड वाला तो यहाँ पे फ्लैट रहा। इसके पश्चात अगर हम इसी प्रकार से देखते हैं शुद्ध मुनाफा, तो जहाँ 21 करोड़ था 2015 में, वही हो चुका है 2022 के वित्त वर्ष में 256 करोड़। लेकिन आपको टीटीएम में देखना फिर से पड़ रहा है कि ये जो प्रभावित दिख रहा है, चाहे सेल्स रही हो चारों क्वार्टर की, चाहे प्रॉफिट रहा हो, उसमें भी थोड़ा सा गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो जो 5 वर्षों की सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है वो आ रही है 23%, जो कि काफ़ी अच्छी है। कंपाउंडेड जो प्रॉफिट ग्रोथ निकल के आ रही है 5 वर्षों की वो है 29% और 3 वर्षों की 53%। और रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं 5 वर्षों की तो 19% है, जबकि लास्ट ईयर की 22% है। अगर कंपनी फिर से जिस प्रकार से अपना एक्सपेंशन भी कर रही है और जिस प्रकार से पहले जैसी डिमांड थी केमिकल्स की, एक्सपोर्ट की खासकर, तो फिर से अगर सुचारू रूप से आ गई तो मुझे लगता है कंपनी में फिर से बढ़ोतरी देखी जा सकती है। और लिस्ट होती लगातार काफ़ी गिर चुका है, क्योंकि वो बुल रन के समय लिस्ट हुई थी तो बहुत सारी कंपनियां बहुत तेज़ से भाग रही थी, अंधाधुंध भाग रही थी, इतना पैसा था, इतनी लिक्विडिटी थी, चाहे एफ I Is रहे हों चाहे भारतवर्ष के निवेशक रहे हों, झोंके जा रहे थे। कोई भी प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर रहा हो कोई स्टॉक, डजेंट मैटर, अगर कोई कह भी देता कि भाई बहुत वैल्यूएशन वाइज महंगी, तो कोई ध्यान ही नहीं देता था। ये सभी के साथ था, किसी एक के साथ नहीं था। प्राइस वगैरह देखें उससे पहले देख लेते हैं प्रमोटर्स के पास क्या स्थिति है। प्रमोटर्स के पास जो होल्डिंग है शानदार है, 72.50% की होल्डिंग है और चारों क्वार्टर में देखते हैं तो 72 के पार ही है, मामूली सी कुछ क्वार्टर्स में इन्होंने डिक्रीज की हुई है। एफ I S की स्थिति देखते हैं तो पिछले चार क्वार्टर्स में, पांच क्वार्टर्स में थोड़े से एज इट इज़ ही हैं, 0.45% कभी घटे हैं कभी बढ़े हैं। ठीक है, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न की स्थिति है उनको, क्योंकि वो समझ सकते हैं कि जो केमिकल का भी जो भी मैन्युफैक्चरर्स हैं उनमें थोड़ी सी तकलीफ है।
तो एक साल में प्रॉपर आप देख ही सकते हैं, मान लीजिए रशिया है, यूक्रेन है, इन कंट्रीज़ को भी तो देती है ये अपने प्रोडक्ट्स, तो वहाँ पे डिमांड इतनी नहीं होगी, बड़ी समस्याएं, लॉजिस्टिक्स को लेकर भी समस्याएं थी। तो अब जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी देखिए अच्छे खासे पिछले एक साल से निकल गए हैं। तो जब बड़ी पार्टियां निकलती हैं, होता क्या है कि ये तो दिसंबर तक के आंकड़ों में है, आप तीन महीने में बहुत सारी स्थिति चेंज हो गई होगी। जो पब्लिक के पास होल्डिंग है वो है 25.40, यानी कि प्रमोटर्स के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग इन्हीं के पास है। तो देखिए कोई भी शेयर में तगड़ी गिरावट तब आती है जैसे एच एन आई निकल रहे हों या वो बेच रहे हों, MUTUAL FUNDS बेच रहे हों या फिर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स बेच रहे हों। तो इसमें मुझे लगता है इन दिनों काफ़ी एच एन आई कैटेगरी को लोगों ने झटका दिया है। अब जो स्टॉक प्राइस आज अभी चल रहा है, सत्रह मार्च को जो वीडियो बन रहा है, दो सौ तैंतालीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। साल का जो हाई था चार सौ तिरानवे, यानी कि पाँच सौ पकड़ लें, और जो लाइफ टाइम हाई बना चुका है आफ्टर लिस्टिंग छह सौ अट्ठाईस। तो छह सौ अट्ठाईस से आप देखेंगे बहुत ज़्यादा गिर चुका है, करीब करीब आधे से भी काफ़ी कम हो चुका है, सीधे अपने लो के पास ही ट्रेड कर रहा है। अब देखिए वैल्यूएशन इस समय बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि इस समय जब बड़ी-बड़ी कंपनियां टूट के बिखर गई हैं, वो सस्ते भाव पे मिल रही हैं, तो जो नई लिस्टेड कंपनियां हैं जिनमें ज़्यादा पोटेंशियल भी, अगर वो महंगी हैं तो थोड़ा सा वहाँ से निवेशक बच रहे हैं। जैसे प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है फोर्टी मान के चलिए कि फोर्टी का पी पे अब ये ट्रेड हो रही है। Price to book value four point seven seven, तो चलिए ठीक है, बुक वैल्यू तो ओवरऑल लग रही है। अगर आप देखें कुछ दिन पहले हमने कुछ केमिकल्स के सात आठ कंपनियों को जो है साथ में रखा, चाहे आप एस आर एफ समझें, चाहे आप फाइन ऑर्गेनिक समझें, या बड़ी-बड़ी और भी कंपनियां थी, दीपक नाइट्राइट समझें। वैल्यूएशन वाइज देखा जाए कहीं ना कहीं इस कंपनी से कम के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे अभी ट्रेड हो रही हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो वही है कि जो आपका अर्निंग पर शेयर है और वर्तमान स्टॉक प्राइस है, तो अगर आप डिवाइड करते हैं तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ जाता है। तो इस वजह से अगर देखा जाए तो अभी भी अदर कंपनीज़ के मुकाबले जो और भी कंपनियां हैं उनके मुकाबले अभी वैल्यूएशन वाइज थोड़ा ज़्यादा है। परंतु जो लोग इसमें निवेशित हैं, ऐसा नहीं है कहने का मतलब कि वो घबरा जाएं। कंपनी बढ़िया है, व्यवसाय बढ़िया है, अब इसमें पोटेंशियल क्या हो सकता है यही मैं कह सकता हूँ। एक तो इनका फ्लोरो इंटरमीडिएट्स का जो कामकाज चल रहा है, कैपेक्स चल रहा है, जब उसका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा, जब उसका रेवेन्यू आना शुरू हो जाएगा, तब कंपनी का रेवेन्यू और भी तेज़ी से बढ़ेगा। जब तेज़ी से बढ़ेगा तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा। साथ ही जो रॉ मटेरियल है अब जो है सस्ता हो गया, जैसे क्रूड वगैरह के जो प्राइसेस हैं काफ़ी सामान्य तौर पे इस्टेब्लिश्ड हैं, तो इस वजह से जो पहले जैसी स्थिति थी आज से छः महीने पहले, वैसी स्थिति नहीं है। तो एक दो बेनिफिट इनको होने वाले हैं फ्यूचर में कि एक तो जो रॉ मटेरियल की वजह से इनको मार्जिन पे प्रेशर पड़ रहा था, दूसरा जो फ्लोरोकेमिकल का अगर इनका कंप्लीशन हो जाता है तो उसका बेनिफिट मिलेगा। साथ ही अगर इसमें चार चांद तब और भी लग जाएंगे इन कंपनियों में, यही नहीं केमिकल की सारी कंपनियों में, अगर अमेरिका में ब्याज दर घटना शुरू हुए, लग तो नहीं रहा, महंगाई काबू में रही, मंदी आ गई, मंदी के बाद फिर क्या होगा कि तेज़ी आएगी। जब लोन सस्ता हो जाएगा तो कंपनियां लोन लेगी, अपना कामकाज बढ़ाएंगी, एम्प्लॉय हायर करेंगी, डिमांड बढ़ेगी, तो इन कंपनियों की भी ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी। तो तीन कारण इस कंपनी के लिए फ्यूचर में सुखद हो सकते हैं कि एक तो इसकी अर्निंग बढ़े ताकि वैल्यूएशन एडजस्ट हो। जो मार्केट कैप है 6,231 करोड़ की है, दो की फेस वैल्यू वाला, और 25 मार्च 2021 को इसकी लिस्टिंग हुई थी। इसका आईपीओ प्राइस था एक सौ तीस रुपया आईपीओ प्राइस था। तो चिंतित ना हो, मैं तो यही कहूँगा जिनके पास शेयर हैं होल्ड रहें, थोड़ा सा केमिकल पूरी इंडस्ट्री पूरे सेक्टर में समय लगेगा, लग सकता है, कारण आप सबको पता है, कई दफ़ा हमने वीडियो में चर्चा किया है। अब देखिए, जो नई ख़रीदारी के लिए अगर सोचें तो मुझे लगता है कि अभी ये मार्च का महीना जाने वाला है। मार्च के महीने के बाद नेक्स्ट क्वार्टर के केमिकल सेक्टर के जब भी रिजल्ट्स आने शुरू होंगे तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक के भी जो है रिजल्ट्स देखिए किस प्रकार के रहते हैं, क्या अभी भी समस्याएं बनी हुई हैं, डिमांड कम है, सेल्स ग्रोथ कैसी है, प्रॉफिट निकल के किस प्रकार का आ रहा है, उसके पश्चात ही आप डिसीजन लीजिए। Thank you for watching this video friends.